पूरी दुनिया में मशूर एडल्ट फिल्म स्टार सोफिया लिओनी का निधन हो गया है वो सिरफ 26 साल की थी सोफिया की लाश उनके अपार्टमेंट में मिली है सोफिया के सोतेले पिता ने उनकी मौत की खवर को कन्फर्म किया है सोफिया का परिबार पिछले एक हफ्ते से उनसे कॉंटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो फोन नहीं उठा रही थी जिसके बाद सोफिया के अपार्टमेंट में जाकर चेक किया गया तो वहाँ उनका शब वरा मद हुआ सोफिया के पिता माईक रैमेरो ने कहा है कि उनकी बेटी के लिए मैमोरियल फंड जुटाया जाएगा उनकी माँ और परिबार की तरफ से भारी मन से मुझे हमारी प्यारी सोफिया के निधन की खबर बतानी पट रही है सोफिया एडल्ट फिल्म इंडस्ट्री की टॉप एक्टरसस में से एक थी उनके निधन की खबर पूरी दुनिया में आग की तरह फैल गई है सोफिया की मौत कैसे हुई इस बात का पता अभी तक नहीं चलबाया है पुलिस इस मामले की जांच में जुटे हुई है ये कुछ ही दिनों में तीसरी एडल्ट स्टार हैं जिनकी यूँ अचानक मौत हुई है इससे पहले ठैला फिल्ड अपने घर पर मरत पाई गई थी और फरवरी में 36 साल की कागनी लिन कार्टन ने अपनी जान दे दी थी सोफिया लियाउनी की मौत पर दुनिया भर में उनके फैंस शोक मना रहे हैं किसी को भी उनकी मौत की खबर पर भरोसा नहीं हो रहा विरो रिपोर्ड बॉलिवुड पे चर्चा